हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? होप आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे। सबसे बड़ी बात, दिल से खुश होंगे। सो, कल हमने स्टडी किया था अबाउट the peninsular plateau. आज हम उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम पढ़ेंगे the hills of peninsular plateau. So let's start our class. So there are various hills in the peninsular plateau like Aravalli hills, Vindhyan hills, Satpura hills, Western Ghats, Eastern Ghats, North Eastern hills. ठीक है। सो वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे, लेकिन इनको डिस्कस करने से पहले हम डिस्कस करेंगे अबाउट इट्स फॉर्मेशन। सो हमने डिस्कस किया था हिमालयस की फॉर्मेशन कैसे हुई थी, जब जब इंडियन प्लेट किससे आके कोलाइड की थी, with Eurasian plate. So ये फोल्ड माउंटेन्स बने थे, ठीक है। तो हिमालयस कौन से थे? फोल्ड माउंटेन्स। लेकिन जो ये पेनिनसुलर हिल्स हैं ये किससे बनी है? By fault. By fault. Fault means जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लैंड का पीस है, ठीक है। तो ये लैंड का पीस सपोज करो इधर से ब्रेक हुआ और डीप इनसाइड चला गया, ठीक है। सो इधर क्या हो गया, गैप क्रिएट हो गया। इस गैप क्रिएट होने से इधर रिफ्ट वैली की फॉर्मेशन हो गई और ये ये पोर्शन जो थोड़ा हाइट पे है, इधर क्या बन गए, माउंटेन्स, फ्लैट माउंटेन को। इन माउंटेन्स को हम बोलते हैं ब्लॉक माउंटेन्स, ठीक है। सो ज़्यादातर जो पेनिनसुलर हिल्स हैं ये कौन सी हिल्स हैं, ब्लॉक हिल्स, ठीक है, ब्लॉक माउंटेन्स। और हिमालयस कौन से थे, फोल्ड माउंटेन्स। होप आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। सो, हमने कल पिछली वीडियोस में पढ़ा था कि जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है ये क्या है, सबसे अर्लीस्ट इसकी फॉर्मेशन हुई है। हिमालयस की भी बाद में हुई है, प्लेन्स की भी बाद में हुई है, जी कोस्टल एरियाज भी बाद में और आइलैंड्स भी बाद में बने हैं। सो सो इसमें जो हिल्स होंगी, इसकी हिल्स जैसे अरावली, विंध्यन, ये भी ये भी कौन सी हैं, ओल्डेस्ट हिल्स हैं, ठीक है। कौन सी हिल्स हैं, oldest hills. One more concept is कि मैंने अभी आपको बताया है कि ब्लॉक माउंटेन्स की फॉर्मेशन कैसे होती है, ठीक है। ये पोर्शन क्या हो जाता है, डीप डाउन चल जाता है, इसको हम बोलते हैं सबसाइडेड, तो सबसाइडेड ब्लॉक, ठीक है। तो इस पोर्शन को हम बोलते हैं बोलते हैं हॉस्ट। और जो अपलिफ्टेड पोर्शन है इसको बोलते हैं हॉस्ट, और जो ये सबसाइड हो गया है जो वाला पोर्शन इसको हम बोलते हैं graben, G R V E N. So ये वाला पोर्शन बनाता है ब्लॉक माउंटेन्स और ये बनाती हैं रिफ्ट वैलीज, जिसमें कि रिवर्स फ्लो करती हैं, जैसे नर्मदा, ताप्ती रिवर्स इधर फ्लो करती हैं। नाउ वन बाय वन हम स्टडी करेंगे इन पेनिनसुलर हिल्स के बारे में, ठीक है। So firstly Aravalli hills. So Aravalli hills runs from North east, north east to south west, north east to south west, ठीक है। स्टार्ट होता है फ्रॉम दिल्ली, दिल्ली टू गुजरात, इधर गुजरात, दिल्ली टू गुजरात। गुजरात, गुजरात में भी एक प्लेस है पालनपुर, पालनपुर, ठीक है। सो अरावली रेंज की जो लेंथ है ये है approximately 800 kilometres from Delhi to Gujarat and its height, height is approximately 400 to 600 metres, ठीक है। लेकिन अरावलीज में कुछ रेंजेस है, कुछ माउंटेन्स, कुछ हिल्स ऐसी हैं जिनकी की हाइट अप्रॉक्सीमेटली 100 मीटर्स तक भी पहुंच गई है। और अरावली रेंज जो है वो क्या है, ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स है। जैसे हिमालय की फॉर्मेशन हुई है ना, वैसे ही अरावली रेंज की भी फॉर्मेशन हुई है। कुछ जियोग्राफर, जियोग्राफर्स का कहना है कि ये जो अरावली रेंज है एक टाइम पे इसकी हाइट हिमालय से भी ज़्यादा थी, इस, इसकी पीक्स में भी स्नो थी, लेकिन अभी क्या हुआ, इरोजन से, वेदरिंग से क्या हो गया है, अभी इसकी हाइट बिल्कुल ही कम हो गई है, ठीक है, क्योंकि ये हिमालय से बहुत ज़्यादा ओल्डेस्ट माउंटेन्स हैं, ठीक है। तो आपको अगर क्वेश्चन आए कि इंडिया में सबसे ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन्स कौन से हैं, तो वो कौन से हैं, Aravalli mountains. And according to some geographers जो अरावली रेंज की जो एक्सटेंड, एक्सटेंशन है वन पार्ट, वो कहाँ पे गल्फ ऑफ हम्बत से होते हुए लक्षद्वीप जो आइलैंड से ये भी किसका पार्ट था, अरावली रेंज का, ठीक है। नाउ अरावली रेंज की एक जो एक्सटेंशन है वो क्या है, माउंट आबू। और माउंट आबू में ही अरावली रेंज की जो हाईएस्ट पीक है गुरु शिखर, गुरु शिखर, ठीक है, वो अरावली रेंज की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, गुरु शिखर। और गुरु शिखर कौन सी कहाँ लाई करती है, माउंट आबू में। एंड ये जो माउंट आबू है ऐसे करके ना, ये माउंट आबू है, ये अरावली रेंज है, इसको जो सेपरेट करती है, इस वैली का नाम क्या है, बानस वैली, ठीक है, बानस वैली माउंट आबू और अरावली रेंज के बीच में। नेक्स्ट अभी हम स्टडी करेंगे अबाउट द विंध्यन रेंज, ठीक है। This Vindhyan range starts from Bihar and goes up to Gujarat, ठीक है। बिहार के में एक प्लेस है सासाराम, वहाँ से स्टार्ट होती है और गुजरात, गुजरात के जोबत प्लेस तक इसकी एक्सटेंशन है, ठीक है। एंड इसकी अप्रॉक्सीमेटली लेंथ कितनी कवर करती है जी, 1200 किलोमीटर्स एंड हाइट है इसकी अप्रॉक्सीमेटली 300 टू 650 मीटर्स, 300 टू 650 मीटर्स।
And this Vindhyan range and Satpura range ये कौन से माउंटेन्स है? ब्लॉक माउंटेन्स, ठीक है। ब्लॉक माउंटेन्स मीन्स ये जो है ये एलिवेटेड पोर्शन है, Satpura is also the elevated portion, और इसके बीच में क्या है? रिफ्ट वैली, और रिफ्ट वैली में कौन सी रिवर फ्लो कर रही है? नर्मदा। मीन्स विंध्यन और सतपुरा रेंज जो है, ये जो पहाड़ी पहाड़ियाँ हैं इनके बीच में जो रिवर फ्लो कर रही है वो कौन सी रिवर है? नर्मदा। और सतपुरा के साउथ में जो रिवर है वो कौन सी है? ताप्ती रिवर, ताप्ती रिवर, ठीक है। And the highest peak of this Vindhyan range is the Sadbhavana Shikhar, Sadbhavana Shikhar. Now is the Satpura range. तो सतपुरा रेंज जो वो सेवन माउंटेन रेंजेस से मिलके बनी है सतपुरा रेंज। सत सत S A T, Sat means seven and Pura means mountains. So it is the series of seven mountain ranges. जहाँ पे आपको दिख रही हैं मिलन हिल्स, मैकाल हिल्स, महादेवो हिल्स, लेकिन आपको इन सेवन हिल्स को लर्न करने की ज़रूरत नहीं है कि कौन कौन सी सेवन रेंजेस मिलके सतपुरा रेंज बनाती हैं, ठीक है। And Satpura range also runs from east to west like Vindhyan range. It runs approximately 900 kilometre, ठीक है। विंध्यन्स कितनी थी? 1200 kilometres. Satpura also the block mountain, ठीक है, मीन्स ऐसे करके यह है विंध्यन रेंज, यह सतपुरा रेंज, और यहाँ से नर्मदा फ्लो कर रही है। So Satpura range is also the block mountains like Vindhyan range. And Dhupgarh is the highest peak of the Satpura range, ठीक है। और स्पेसिफिकली ये महादेव, महादेव जो हिल्स है ना, यहाँ पे है धूपगढ़। ओके, सो नाउ अभी हम डिस्कस करेंगे अबाउट द वेस्टर्न घाट्स, ठीक है। वेस्टर्न घाट्स जिनको सह्याद्रिस भी बोलते हैं, ठीक है। वेस्टर्न घाट्स स्टार्ट होते हैं ताप्ती रिवर से लेके कन्याकुमारी तक, ठीक है, कन्याकुमारी तक, और ये कंटिन्यूस रेंज है। यह है ईस्टर्न घाट्स, लेकिन ईस्टर्न घाट्स जो है ये डिसकंटिन्यूस रेंज है। आपको मैप से ही पता चल रहा होगा ये पूरी कंटिन्यूस रेंज है, ये क्या है discontinuous. And Western Ghats covers distance approximately 1600 kilometres from Tapti to Kanyakumari. Western Ghats को हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, northern section are northern Western Ghats are northern Sahyadris, middle Sahyadris and southern Sahyadris. जो जो नॉर्दर्न पार्ट है ये है स्टार्ट होता है from Tapti to Goa and then Goa to Nilgiri, Nilgiri hills तक, ठीक है। नीलगिरी हिल्स ये कौन सा पार्ट है? Middle Sahyadris and then Nilgiri के जो साउथ में पोर्शन है इसको बोलते हैं, बोलते हैं हम southern Western Ghats. And Western Ghat की जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम है अनाई मुड़ी, अनाई मुड़ी, ओके। और वेस्टर्न घाट्स में बहुत सारे पासिस भी हैं जो हमें रोड्स एंड रेलवेज बनाने में हेल्प करते हैं, जैसे कि थाल घाट, भोर घाट एंड पाल घाट। अनाईमुड़ी के अलावा भी वेस्टर्न घाट्स में और भी इम्पोर्टेंट पीक्स हैं, जैसे कि महाबलेश्वर, ठीक है। महाबलेश्वर क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि वहाँ से जो कृष्णा रिवर फ्लो करती है उसका क्या है वो सोर्स है, ठीक है, Mahabaleshwar. And other one is the Harishchandragad, ठीक है। Doddabetta, Doddabetta is the second highest peak of the Western Ghats. One more important point is that कि जो वेस्टर्न घाट की जो स्लोप है वेस्ट साइड में वो क्या है, बिल्कुल स्टीप स्लोप है। जो बहुत सारे जियोग्राफर्स का कहना है कि ये शायद इसलिए क्योंकि जहाँ पे इंडिया को जो एक इधर पार था, जब जी नॉर्थवर्ड मूवमेंट कर रहा था तो उस टाइम पे ये वाला जो पोर्शन है जी क्रैक होके शायद ओशन में डीप डाउन चला जा गया है और उसकी वजह से बिल्कुल जहाँ पे क्या है स्टीप स्लोप वेस्टर्न घाट्स की बन गई है। नो द ईस्टर्न घाट्स, तो ईस्टर्न घाट्स जो है बिल्कुल ईस्ट कोस्ट के बिल्कुल क्या फ्लो कर रही है, रन कर रही है बिल्कुल पैरेलल, लेकिन ये क्या है डिसकंटिन्यूस रेंज है। यहाँ पे कृष्ण, जहाँ पे कौन सी है महानदी रिवर, महानदी रिवर का डेल्टा, इधर कौन सा है गोदावरी, यहाँ पे कौन सी है कृष्णा। गोदावरी और कृष्णा में तो बिल्कुल ही डिसअपियर ही हो जाती है, गोदावरी और कृष्णा में ईस्टर्न घाट्स बिल्कुल ही डिसअपियर हो जाती हैं। जी क्या है, मैं क्या, क्या बोल रही हूँ कब से, अरावली रेंज, विंध्या रेंज, ये क्या है छोटी छोटी स्मॉल स्मॉल माउंटेन से मिलके क्या बनी है रेंजेस, ठीक है। अपने दिमाग में ये रखो कि ये क्या माउंटेन्स की रेंजेस। एंड ईस्टर्न घाट्स उड़ीसा के महानदी डेल्टा से स्टार्ट होते हुए कहाँ तक वेस्टर्न घाट्स में आके मिल जाते हैं नीलगिरीज, ठीक है। Nilgiri is the point where the Western Ghats met with the Eastern Ghats, ठीक है। और नीलगिरीज जो ये रेंज है नीलगिरी रेंज, ये थ्री स्टेट्स में है, ठीक है। कौन कौन सी? तमिलनाडु, केरला एंड कर्नाटका, इसलिए इसको हम ट्राई जंक्शन भी बोलते हैं, ट्राई जंक्शन, ठीक है। And the highest peak of the Eastern Ghat is the Jindhagada, ठीक है, जिंदाघड़ा पीक, जिसकी की हाइट कितनी है अप्रोक्सीमेटली six one six nine zero metres, ठीक है। और अदर जो इम्पोर्टेंट पीक्स हैं वो है महेंद्रगिरी, ठीक है।
Galikonda. Okay, now north east hills मैंने आप, आपको बताया था कि Peninsular Plateau का एक प्लेट्यू, एक पार्ट कहाँ पे है, जहाँ पे है मेघालय प्लेट्यू, ठीक है। मेघालय प्लेट्यू में भी हिल्स है, कौन कौन सी हिल्स है, गारो, खासी एंड जैंतिया हिल्स, ठीक है, जिसकी कि हाईएस्ट पीक कौन सी है, शिलोंग पीक, ठीक है, शिलोंग पीक। एंड लेकिन स्पेसिफिकली अगर आपको कोई गारो हिल्स की हाईएस्ट पीक पूछे तो वो कौन सी है, नोकरेक, नोकरेक पीक। लेकिन तीनों की अगर स्पेसिफिकली पूछें तीनों की तो वो है शिलोंग पीक। ओके, एंड बिल्कुल साउथ में जो हिल्स हैं उनका नाम है कार्डिमोम हिल्स। ओके, सो एक बार रिवाइज कर लेते हैं हाईएस्ट पीक सभी हिल्स की, ठीक है, अरावली हिल्स की भी विंध्यन की, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो अरावली रेंज की हाईएस्ट पीक कौन सी है, गुरु शिखर, गुरु शिखर, ठीक है। विंध्यन रेंज की कौन सी है, सद्भावना शिखर, ठीक है। सतपुरा की है धूपगढ़, एंड ईस्टर्न घाट्स की mount Jhindagarh, and north eastern specifically Garo की है नोकरेक, लेकिन तीनों की मिला के पूछें तो वो है Shillong peak and western Ghat की अनाई मुड़ी। ओके, होप, होप आपको सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको कोई भी कंसेप्ट या किसी में भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट सेक्शंस में टाइप कर सकते हैं। बाकी till then take care, have a nice day, bye bye bye.